ldtutorial.com is a free worldwide online study website.
तो हेलो दोस्तों, आज के हम इस वीडियो में बात करते हैं कि हम Microsoft Office के बदले में कौन सा ऑफिस टूल्स यूज कर सकते हैं, या फिर Microsoft Office के बदले में कौन सा हम ऐसा सॉफ्टवेयर यूज कर सकते हैं जो बिल्कुल फ्री में Microsoft Office का ही काम करता हो। Microsoft Office क्या है कि एक बहुत महंगा सॉफ्टवेयर है, लेकिन अगर आप इसको फ्री में क्रैक करके यूज भी करते हो तो इसमें हो सकता है कि बहुत सारे वायरस आ जाए और आपका सॉफ्टवेयर करप्ट हो जाए, कंप्यूटर धीरे स्लो होने लगे, बहुत सारी तकनीकी खामियां आ जाती है, जिससे बचने के ये उपाय है कि Microsoft Office के बदले में बहुत सारे फ्री टूल्स उपलब्ध हैं जिसका हम प्रयोग करके आसानी से Microsoft Office का ही सारा काम कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं और अलग-अलग टूल्स के आपके बारे में बताते हैं। तो पहला है हमारा free office. इसका नाम ही है free office. ये बिल्कुल फ्री में है, लेकिन इसमें तीन ही चीज़ मिलती है आपको, टेक्स्ट मेटर, टेक्स्ट मेकर, इसमें आपको एम एस वर्ड मिल जाएगा, प्लान मेकर, ये आपको एक्सेल मिल जाएगा, और प्रेजेंटेशन इसमें आपको पावर पॉइंट मिल जाएगा। तो यहाँ से आप डाउनलोड्स में जाकर डाउनलोड कर सकते हैं और डाउनलोड करके इसका फ्री में आप यूज कर सकते हैं। अगले की तरफ बढ़ते हैं। अगला है libra office. Libra office में कंप्लीट वो सारी चीज़ें मिल जाती हैं जो Microsoft Office में मिलता है, वो भी बिल्कुल फ्री में। आप जैसे यहाँ पर देख पा रहे हो, यहाँ पर आप देखो राइटर मिल गया, वर्ड प्रोसेसर, ये आपका एम एस वर्ड हो गया, कैल्क, स्प्रेडशीट, एक्सेल हो गया, ये पावर पॉइंट हो गया, ये पेंट जैसा है, ये डेटाबेस बनाने का जैसे एम एस एक्सेस होता है वैसा है, ये मैथ के लिए, चार्ट के लिए, इस तरह से बहुत सारे टूल्स इसमें मिल जाते हैं। तो आप इसको भी यहाँ से डाउनलोड करके इसके वेबसाइट्स पर जाकर डाउनलोड करके इसका यूज़ कर सकते हो बिल्कुल फ्री में। उसके बाद एक आता है अपाची का ओपन ऑफिस। ओपन ऑफिस भी इसी तरीके का है, writer, calc, impress, draw, base, math, ये सारी चीज़ें जो libra office में वो आपको यहाँ पर भी मिल जाएंगे। उसके बाद एक आता है W P S. W P S क्या होता है कि इसका मैक्सिमम टूल्स फ्री होते हैं, अगर लेकिन प्रीमियम में ही इसके, इसके प्रीमियम भी होते हैं, लेकिन फ्री में उतना मिल जाता है आपका कि MS Office का काम चल जाता है। तो आप wps का भी यूज कर सकते हो। उसके बाद आपको मैं दो चीज़ें ऐसे बता रहा हूँ जो online होते हैं, मतलब आप उसको online MS Office की तरह यूज कर सकते हो। जैसे एक है ऑफिस डॉट कॉम। आप ऑफिस डॉट कॉम पर जाएंगे और इसमें गूगल से ही आप गूगल के ईमेल आईडी से इसको लॉगिन कर लेंगे तो ये लॉगिन हो जाता है। लॉगिन होने के बाद आप देखोगे तो जो Microsoft Office का ये सारा टूल्स है वो यहाँ पर online मिल गया आपको, वो भी फ्री में। कितने तक, फाइव जी तक हम इसमें स्टोर करके फ्री भी रख सकते हैं। जैसे मान लो कि एम एस वर्ड में हमें यहाँ काम करना है, यहाँ कर लिए, फिर कहीं चले गए, सेम डॉक्यूमेंट को अगर हमें एक्सेस करना है तो इसी आईडी पासवर्ड के साथ हम दोबारा एक्सेस कर लेंगे और यहीं पर ये डॉक्यूमेंट मिल जाएगा। तो यहाँ से आप देख सकते हो वर्ड डॉक्यूमेंट, प्रेजेंटेशन, वर्कबुक, मतलब एक्सेल, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर मिल जाएंगी। और इसमें एक चीज़ ये होती है कि बनाने के बाद आप यहाँ से शेयर भी कर सकते हो। जैसे मान लो कि हमने यहाँ पर अगर एम एस ये वर्ड अभी ओपन हो रहा है, तो मान लो कि हमने वर्ड का डॉक्यूमेंट यहाँ पर बना लिया, उसके बाद आप यहाँ से सीधे शेयर भी कर सकते हो। यहाँ से शेयर का ऑप्शन होता है और जैसे आप शेयर करोगे तो जिसके पास पहुँचेगी वो ऑनलाइन एडिट भी कर देगा, अगर वो चाहे एडिट करना। तो इतना भी इसमें ऑप्शन मिलता है आपको। तो इस तरह से ये भी है। आप देखो यहाँ पर ये दिया है any one with the link can edit, आप इस पर अगर क्लिक कर देते हो तो कोई भी इसको एडिट भी कर लेगा। और यहाँ से आपको अलग अलग तरीके के थंबनेल भी, ये सॉरी टेम्पलेट्स भी मिल जाते हैं आपको यूज़ करने के लिए। इसके साथ साथ एक और है ऑनलाइन जिसको हम बोलते हैं google docs. google docs क्या होता है कि ये जैसे ये गूगल का प्रोडक्ट है ऑनलाइन के लिए। जैसे आप एम एस वर्ड यूज़ करना चाहते हो तो डॉक्स यूज़ कर लो, एक्सेल के लिए सीट यूज़ कर लो, पावर पॉइंट के लिए स्लाइड्स यूज़ कर लो। इस तरह से इसमें भी हम फ्री का यूज़ कर सकते हैं, वो भी बिना किसी सॉफ्टवेयर इंस्टॉल किए हुए। तो इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। अगर वीडियो ठीक ठाक लगे तो आप सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you, thank you so much.